हाई प्रेंब्स वेलकम टो पेयंका स्कीचर आज हम बनाएंगे स्ट्रॉबेरी लस्सी स्ट्रॉबेरी लस्सी बनाने के लिए मैंने स्ट्रॉबेरी ली है मिल्क लिया है लगवग एक कप अधा कप मिल्क दही तीन टेबल स्पून क्रीम तीन या चा टेबल स्पून क्रीम कट ब्राउन शुगर निस ब्राउन चिनी और पुदिना के पत्ते सबसे मेले स्ट्रावेडी लस्टी बनाने के लिए यह स्ट्रावेडी मैं जात में डालती हूँ और इसको प्यूरी बनाना है अर उसके साथ साथ मैं तीन चाहर पते आये पुरे निक्के भी इसके साथ डलती है क्यूंकि उसके साथ ही यो पीस एगे इस स्ट्राबेरी को सबसे पहले पीसना है इस स्ट्राबेरी को मैंने पीस लिया है अभी इसमें मुझे स्ट्राबेरी क्रीमी बनाना है इसलिए मैंने दूद क्रीम और दही का यूज किया है अभी इसमें डालते हैं ये दही मैंने इसमें दही डाला है अभी इसमें डालते हैं 2-3 टेबल स्पुन ये फ्रेश क्रीम डालने के बाद ये ब्राउन शुगर भी इसमें डाल लेते हैं और इसके साथ साथ सबसे पहले मैंने एक दूद उबाला है उसके बाद फ्रीज में बहुत ही फ्रीज में थंडा किया है और यह थंडा दूद इस सब सारी चीजों को मैं इस सारी चीजों को इसे पहले है देखो क्रीमी स्ट्राबेरी लस्टी बनके तयार है मैं आवे इसको सब करते हूँ देखो बिलकुल गाड़ी नहीं है और क्रीमी स्ट्राबेरी लस्टी बन गई है इसके उपर गार्मिशिंग के लिए हमें थोड़ा पीस्ता डालती हूँ क्रीमी स्ट्राबेरी लस्टी बनके तयार है आप भी इस तरह से स्ट्राबेरी लस्टी बनाइए पीए लसी बहुत ही लोग गर्मी की मौसम में पसंद करते है इस मीन्ट वाली स्ट्रावेरी लसी आपको भी बहुत पसंद आएगी और इसकी टेस्ट भी बहुत ही अच्छी लगती है आप भी स्ट्रावेरी लसी बनाईए पीए और आपके अनुभाव शेयर कीजिए मेरे चानल के लिए ज़र लाइक कीज़े सबस्क्राइब कीज़े फिर हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ बाई बाई